क्या आपने गुजरात बनाम लखनाव का जो मैच होने वाला है कल उसकी फैंटसी टीम बना ली है नई बना ये कोई बात ने मैं होना यहाँ पर आपको सारे स्ट्राटेजी सारी टिप्स सारी ट्रिक्स बताऊंगा इस पूरे वीडियो को अन तक जरूर देखिए और अगर प मैं आपका दोस्त और होस्त रॉनक कुमार केडिया फ्रम दा फैंटसी गली शो एक और नया ब्रैंड न्यू वीडियो लेके आ गया हूँ जहां पे मैं आपको कल के होने वाले मैच गुजरात वर्सेस लखनों का सारा डिटेल्स देने वाला हूँ सारी स्ट्राटेजी स्ट करेंगे कि हमको जितनी भी डेटेल दे वो अल्मोस्ट एक्यूरेट हो लेकिन टॉस के बाद थोरी चेंजेस आ सकती हैं तो उसको आप ध्यान में रखते वे अपडेट्स लेते रहिए साथ में अगर आपको परिशानी हो तो आप हमारी वेबसाइट फैंटेसी गली डॉट कैसी है तो वेन्यू जो है वान के डे स्टेडियम में इसका जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है चन्ने वर्सेस कोलकाता के मैच में की जो टेंपरेचर है वो 30 डिगरी सल्चियस है और हुमिरीटी 51 परसंट की आसपास है तो थोरी स्टार्ट में स्टार्ट में मिलेगी आपको थोरी पेसर्स को मदद मिलेगी जैसे पहले मैच में मिली थी पिच जो है वो बैलेंस जिक्यों कि यहाँ पे पुल 82 मैच 82 मैचे हो चुके हैं फर्स बैटिंग जो टीम है वो 40 मैच जीती है और सेकेंड बैटिंग 42 मैच तो कोई डिफरेंस वैसा कुछ खास है नहीं हाई स्कोरिंग मैच होता है जेनरली यहाँ पे हाला कि पहला मैच वैसा पुछ हाई स्कोरिंग हुआ नहीं था लेकिन जेनरली इन पिचेस पे हाई स्कोरिंग मैचेस होते हैं एवरेज फास्ट इनिंग स्कोर क्या 168 की है वो यहाँ पे ध्यान रखे कि 180-190 तक पहुँच सकती है आसानी से टीम कैसा खेल लिए उसके उपर डिपेंड करता है टोटल विकेट्स का है 911 इस पिच पे गए गए यह हैं उनमें से 656 फास्ट बॉलिंग जैसे मैंने कहा कि आपको फास्ट बॉलिंग को थोड़ा ज्यादा बदद मिलता है तो 656 फास्ट बॉलिंग ने और उनका अगर आप देखे तो पूरी लाइनप के यह अगेंस्ट जो है अवेश खान हो जाए चाए दिपक खुड़ा हो जाए चाए मारकस टॉनिस हो जाए या शाहबाज नदीम हो जाए यह चारों आपको खेलने वाले मारकस टॉनिस अवेलेबल नहीं हाला कि पहले मैच मे लेकिन इन तीनों के अगेंस्स इनकी इस्ट्राइक रेट देखे एक सो पचासी, एक सो टावन और एक सो तिरासी की है तो आप डेविड मिलर को अपनी टीम में जरूर है कि इनों फ्रंट लाइन बॉलर से और इनकी अगरिस इस्ट्राइक रेट काफी तगरी है इनकी तो डेविड मिलर को आप अपनी टीम में ट्राइ कर सकते हैं, रख सकते हैं, वो आपको अच्छे खासे फैंटेसी पॉइंट्स दिलवा सकते हैं, दूसरे head to head की बात करें तो हार्दिक पांडिया वर्सस अंकित राजपुत, कुल इनों नों 17 बॉलों में 42 बनाये हैं, तो 381 का इस ट्राइक रेट इनका रहता है, तो यह आप यहाँ पर ध्यान दीजे कि यह बहुत तगरे हार्दिक पांडिया फॉर्म में अगर आ गए तो बहुत तगरा मार सकते हैं, पूरी टीम के अगेंस्ट, वो एक आपके X-Factor प्लेयर भी बन सकते हैं, तो यह head to head हमारे interesting stats यहा आगे बढ़ते हम गुजरात Titans के Probable 11 कौन से हो सकते हैं, तो स्टार्ट करते हैं Matthew Wade से, Matthew Wade का अगर आप देखे तो average fantasy point 32, यानि कि last 10 matchों में जो है इनकी average fantasy point 32 है T20 Leagues में, runs जो है last 5 T20 Leagues में जो है इनके 7, 10, 48, 83 और 1, यह थोड़े अच्छे scores है तो आप इनको अपनी 3 में ट्र आपको थोड़ी all-round probabilities भी दे सकते हैं, हाला कि last 5 matches में जो है कुछ इनको balling करने का opportunity नहीं मिला, लेकिन यह all-rounder के तरह भूमिका निवा सकते हैं, तो balling आपको भी provide करवा सकते हैं, वहाँ पे आप ध्यान दीजे कि दो dimensions अगर player रखते हूं, तो उनको ज्यादा preference देना चाह इसलिए इस average fantasy point पे जो है उतना यहाँ पे ज्यादा impact नहीं पर पारा क्योंकि wickets का column इनका खाली है, हाला कि यह balling all-rounder भी आएंगे, तो balling भी करेंगे fantasy point बढ़ सकते हैं, डेविड मिलर की बात करें, उनके बाद तो डेविड मिलर के 38 fantasy point है, वो भी आपको अच्छी खासी you know, batting powers, finishing powers दिखा सकते हैं, तो आप इनको try कर सकते हैं, अभिनाव मनुहर 62 इनकी average fantasy point है, domestic इनका काफी सी अच्छा गया था, तो इनको भी आप देख सकते हैं, domestic former player आ रहे हैं, राहूल तेवटिया 40 इनकी average fantasy point है, यह थोड़ी सी batting भी कर लेते हैं, और balling भी ठिक ठाक कर ल fantasy points दिलवाते हैं, normally यह average इनकी 75 की है, अगर आप देखें, wickets टाले में तो 2-4-1-2, तो इनको आप as a wicket taker IPL के almost अभी legends में count होने लग गए हैं, तो राशिद खान को आप अपनी team में try जरूर कर सकते हैं, जयंत यादव की बात करें तो 32 average fantasy point है, हाला कि इन conditions का इनको अच्छी खासी template है वो चल रही है, उसके बाद देखें, मोहमद शमी, 52 इनकी average fantasy point है, जो 5 इनको ने domestic D20 लीग खिली थी, उनमें 1-3-1-2 wickets हैं, तो अच्छे खासे form में मोहमद शमी भी आ रहे हैं, इनको भी आप fast balling powerhouse में देख सकते हैं, लौकी फर्गसन की बात करें तो express pace, 1500 से उपर की speed से ball डालते हैं, average fantasy point की 66 की है, थोरी बहुत batting भी दिखा देंगे आपको, और wickets tally देखें, तो consistent है, यह आपके consistent player में आ सकते हैं, जो आपको अच्छे average points दिलवा सकते हैं, बात करते हैं, अगर लखनाओ की जो है probable 11 कैसी दिख सकती है, तो उसकी अगर हम ब 99, 67, 21, 16, तो इनको आप अपनी team में try कर सकते हैं, यह आपके value pick हो सकते हैं, जहाँ पर आपको अच्छे खासे average fantasy points देखने को मिल रहे है, कुंटन डिकॉक, 41 इनके average fantasy point है, यहाँ पर आप देखें, 41 की है, तो इनको भी आप wicket keeping skill भी provide करते हैं, तो दो चीज यहाँ पर dimensions, हा मनिश पांडे 54 की average fantasy point है, इनकी runs देखें तो 13, 54, 29, 4, 32, हाला कि यह top of the order में आएंगे तो इनको responsibility ज्यादा मिलेगी, हो सकता है कि ज्यादा अच्छा खेल जाएं, नेक्स्ट बढ़ते हैं, मनन वोरा के तरफ तो इनकी average fantasy points 47 किये, आप देखें तो यह अगर चलते हैं, तो क तो आपको अच्छे-खासे points दिलवा सकते हैं, क्रुनाल पांडिया, 46, इनकी average fantasy point है, यहाँ पे देखें, all-rounder prospect यहाँ निभा सकते हैं, runs जो है, यहाँ पे इनके किसी-किसी match में अच्छे-खास वजा जैसे, इसमें 57 run है यहाँ और wickets 4-4-1 match में है, तो यह आपको अगर जिस दिन इसका अच्छा चला, वो दिन जो है, आपको काफी अच्छे runs भी provide कर सकते हैं, wickets भी लेके दे सकते हैं, तो double dimension player है, इनको आप अपने team में try कर सकते हैं, एक दिन अगर इनका नहीं चला कोई dimension, तो दूसरा dimension जरूर चलेगा, चलना चाहिए, दीपक हुड़ा की ब जब भी balling किया था, तो भी अच्छा किया था, तो इसलिए दीपक हुड़ा को अपने team में रख सकते हैं, कृष्णपपा, गौतम, जो है average fantasy point 49 की है, ये भी आपको wickets दो लेके देंगे ही, साथ में थोरी बहुत batting भी करनी इनको आती है, दूस्मांत चमीरा, 46 king की average fantasy point है, और देखें तो चलते हैं, तो काफी wicket ले लेते हैं, चार wicket, तो इनको आप X-factor player के तरह रख सकते हैं अपनी team में, कोई इसमें दूसरी template नहीं आती है, आप देखें यहाँ पे तो 1-0-1-4-1 ऐसा है, इनका एक match में लगा था, एक match में 4 wicket ले लिया, बाकी सब में नहीं चले तो 0 wicket भी आ सकते हैं, तो X-factor player इनको बोलते हैं, जो की चले तो बहुत अच्छा चल गए, और नहीं चले तो consistency नहीं आती है, आला कि वही X-factor player कहलाते हैं, बाकी अगर आगे बार तो रवी विश्णोई 50 इनका average fantasy point है, इसमें आप देखें तो 0-1-3-1-2 ऐसा इनका चैली चल रहा है, उसके बाद आवेश खान ये भी एक X-factor player है, X-factor player मतलब जो की अगर चले जिस दिन उस दिन काफी अच्छा आपको fantasy point स्कोर करवा देते हैं, अगर नहीं चले तो हो सकता कि कुछ भी न आप दे दे दिला है, जैसे कि इनका अगर देखें तो template यहाँ प 3, 2, 1, 0, 1, तो यह इनकी total complete probable 11 हमारे ही साब से बनती है, कुछ changes हो सकते हैं, अगर वो changes जानने के लिए आप toss के बाद हमारी website fantasygully.com पे आईए और चेक कीजे कि क्या क्या details है, क्या क्या changes है, वो सबाब को आपको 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 आ बिल जाएंगी, आगे हम चलें वीडियो के तरफ तो टॉफ fantasy picks जो आप बेसमरी से इंतजार कर रहे थे कि टॉफ fantasy picks कौन से हो सकते हैं, क्या हो सकते हैं, तो टॉफ fantasy picks के अगर बात करें तो गुजरात, टाइटन्स, गुजात अटका शुबमन गिल और राशित खान, ये almost ह आप अपने टीम में रखना ही चाहेंगे शायद, क्योंकि उनकी average fantasy points आपने देखित 70 की है, और आवेश खान भी काफी अच्छे प्रवाइड करते हैं, तो आपको वहाँ पे भी fantasy points यहाँ पे अच्छे खासे मिल सकते हैं, तो इसलिए ये top performance रहते हैं normally हर fantasy league में, तो आप इ कैसे conditions में, क्या उनके runs थे, क्या form चल रहा है, सब बता दिया, आप अपने हिसाब से भी, अपना जैसे कि हम कहते हैं कि hashtag अकल on करो, थोरा सा दिमाग लगाईए, और अपनी team खुद strategize कीजिए, हम आपको strategies कैसे बनानी है, वो बता दिया, strategy आप खुद बनाईए, थोरा कीजिए, थोरा खेल को enjoy कीजिए, तभी fantasy ले खेलने मज़ा भी आएगा, आगे हम चले investment strategy की तरफ तो low, जैसा कि मैंने वीडियो के start में भी कहा कि दोनों नई team हैं, इनको पता नहीं है, मतलब हमको पता नहीं कि इनकी jelling कैसे हुई है, अपने team के साथ हुई है, नहीं हुई यह form कैसा आ रहा है, प्लेयर्स का, बॉर्णिंग अच्छी होगी नहीं होगी, वो सब कुछ पता नहीं है, और pitches भी नएने हैं, और कैसा play करेंगी, पता नहीं हमको, तो इसलिए low investment strategy हम suggest करने कि यह फिलाल अभी उतना पैसा मात लगाईए, लेकिन आपका जितना budget है, उसके recording हम आपको बहुत सारे suggestions देगे कि यह यह fantasy leagues है, यह fantasy teams है, जहाँ पे आप participate कर सकते और खेल सकते, तो आपको पूरा वहाँ पे suggestions मिलेगा, पूरा strategies मिलेगी वहाँ पे, तो आप जाके जरूर कीजिए, बात करते captain, vice captain picks कौन कौन से हो सकते हैं, तो captaincy, vice captaincy picks बहुत difference पैदा कर हैं, जब आपको team बनानी होते हैं, क्योंकि double और 1.5 points दिलवाते हैं, head to head या small league की बात करें, जहाँ पे आपको consistent player चाहिए, तो KL Rahul और राशित खान, एक safe pick हमारे हिसाब से, एक अच्छे pick हो सकते हैं, आपके captaincy और vice captaincy prospect के लिए, कि head to head या small league जाप खेल रहे हैं, तो इन द की बात करें, तो grand league में, दोना मैं बताता हूँ, हार्दिक पांडिया और आवेश खान, यह अगर चल गए form में आगए, तो आपको अकेले दम पे बहुत सारे points दिलवा सकते हैं, जैसे कि मैंने खा, x factor इनका काफी अच्छा है, तो हार्दिक पांडिया और आवेश खेलें, थोड़ा risk है, नहीं चलें, तो हो सकता है कि नहीं चलें, लेकिन चलेंगे तो आपको काफी differential pick provide करवा सकते हैं, तो इसलिए x factor player grand league में थोड़ा सा strategy आप अपना change कर सकते हैं, यहाँ पर provide करवा सकते हार्दिक पांडिया और आवेश खान, तो grand league में अगर आप try करना चाते है यह दो जो है, आपको अच्छे कासे point दिलवा देंगे, तो यह हमारे top picks हो गए, fantasy picks हो गए, investment strategy कैसी होने चाहिए, captain, vice captain के options कौन से होने चाहिए, आपको वीडियो में सब कुछ बता दिया, detail में, hopefully आपको मजा आया हो, आपको बहुत कुछ सिखने को मिला हो, tips and tricks समझ में आय लगा है, तो इसलिए आप इसका हमको reward देजे थोड़ा सा, अगर वीडियो अच्छा लगा हो, तो please like कीजेगा, साथ में comment करके बताईए, का आपका favorite part कौन सा था, कुछ अच्छा नहीं लगा, तो वो भी बताईए हमको, हम change करने के कोशिश जरूर करेंगे, share किजे वीडि मिलती है, उससे बहुत help मिलता है, और जाते-जाते, bell icon जरूर दबा दिजिए, और links जिसके जितने भी मैंने कहा, apps हमारे website हमारी सबके links, description में दिएगो, हर team की detailed analysis, detailed review, strength क्या, weakness क्या, सब बने वे, उनके भी links description में हम दलवा देंगे, तो आपको कहीं और जाने की जरूत नही आपको क्या